Hi everyone, welcome to this video and I am gonna show you one another hidden talent. और इस वीडियो में हम बनाएंगे एक बेहतरीन सा टेस्टी सा सब्जी, आलू और परवल की सब्जी। तो तैयार है आप लोग खाने के लिए एक स्वादिष्ट और टेस्टी सा खाना? चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
तो दोस्तों हम बनाएंगे आलू और परवल की सब्जी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, परवल को ऐसे चाकू से छील लेना है, ठीक है। मैंने ऑलरेडी छील रखा है और छीलने के बाद धो दिया इस परवल को, लेकिन आपको ऐसे छीलने से नहीं छीलना है, आपको क्या करना है, चाकू से ऐसे छील लेना है, ठीक है दोस्तों। चाकू से छीलने के बाद आपको ऐसे कट करना है। अगर आपका परवल बहुत मोटा हो, बड़ा हो, तो आप उसको फोर पार्ट में कट करेंगे, अदरवाइज़ दो पार्ट में भी कट कर सकते हैं। दो पार्ट में कैसे, आप चाहे तो खड़ा कट करने के बाद आप उसको बीच से कट कर दीजिए, और अगर आप चाहें तो परवल को ऐसे खड़ा कट करने के बाद आप उसको वापस से ऐसे खड़ा कट कर सकते हैं। कुल मिला के आपको बहुत बारीक नहीं काटना है, क्योंकि हम मसाले वाली परवल की सब्ज़ी बनाने वाले हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपको आलू ले लेना है, आलू को ऐसे कट कर लीजिए। मैंने यहाँ पे आलू बॉयल कर रखा है, आप भी चाहें तो आलू को बॉयल कर सकते हैं। और दो सब्जी हमारे पास रेडी है, आलू और परवल। उसके बाद हम इनकी सब्जी बनाने चलेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, इस परवल जो आपने काटा है उसको फ्राई कर लेना है। आपने कढ़ाई में ऑयल डाला, ऑयल में आप सरसों का तेल डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ रिफाइंड ऑयल। और आपको क्या करना है, परवल को अच्छे से फ्राई कर लेना है, मतलब इतना ऑयल डालिए कि डीप हो जाए। डीप होने के बाद उसको पाँच से दस मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको फ्राई कर लीजिए। कुछ इस तरीके से, पूरा कंप्लीट फ्राई नहीं करना है, मतलब इतना फ्राई कर लीजिए कि हल्का हल्का ब्राउन सा दिखने लगे और मतलब गील थोड़ा सा ऐसे पक जाए, ठीक है। कंप्लीट ऐसे बिल्कुल फ्राई नहीं होना, रोस्टेड नहीं हो कर देना है, मतलब थोड़ा सा इसको पका लेना है। पकाने के बाद आप क्या करेंगे, इसको अलग एक बर्तन में निकाल लेंगे। ठीक वैसे ही अगर आपने परवल को ऐसे फ्राई कर लिया तो नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, अब आपको अपने इसको ऐसे निकालने के बाद अब आप, आपने आपको आलू को फ्राई करना है। चलिए आलू को फ्राई कर लेते हैं। आलू को भी ठीक वैसे ही हम ऑयल में डाल लेंगे और ऑयल में डालने के बाद आलू को हम ऐसे नॉर्मल फ्राई फ्राई करेंगे। आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, आलू जब आप बॉयल करेंगे तो कंप्लीट बॉयल मत करिएगा, थोड़ा सा उसको कच्चा ही रखिएगा। कंप्लीट बॉयल करने से इस नीचे पकड़ने लगता है, ठीक है। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, आलू को ऐसे फ्राई करेंगे गर्म ऑयल में, ठीक है। और उसके बाद थोड़ा सा थोड़ी देर के लिए इसको हम क्या करते हैं, ढक देते हैं। और फ्राई करने के बाद थोड़ी देर इसको कंप्लीट साइड में देखिए मेरा रोटी बन रहा है, ठीक है। तो इसको फ्राई कर लेते हैं। अब फ्राई होने के बाद दोस्तों पाँच से दस मिनट के बाद हम इसको निकाल लेंगे। जैसा मैंने बताया था, अगर ज़्यादा अगर बॉयल कर लेंगे तो नीचे पकड़ने लगेगा। मेरा पकड़ रहा था बट it's fine. आप इसको क्या करेंगे, अगले दूसरे बर्तन में हम इस आलू को निकाल लेते हैं। अब हमारा ऑलमोस्ट सब्जी में जो मेन पार्ट था वो हो गया। अब मसाले की तैयारी करनी है। मसाले में खड़ा मसाला देखिए, आप इलायची डाल दीजिए, लौंग डाल दीजिए, बड़ी इलायची डाल दीजिए, तेज़पत्ता डाल दीजिए, और जो भी ऐसे वो फूल वाला का नाम मुझे नहीं पता, दालचीनी या जो भी हो, आप उसको गर्म ऑयल में डाल दीजिए, ठीक है। उसको डालने के बाद थोड़ी देर आप ऐसे बारीक कटा हुआ प्याज ले लीजिए। बारीक कटे हुए प्याज को आपको क्या करना है, ऑयल में डाल देना है और हल्का सा आप नमक डाल सकते हैं, क्योंकि वैसे थोड़ा प्याज जल्दी गल जाता है। अब इसको क्या करेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पे प्याज में ऑयल अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको क्या करेंगे, प्याज को गलाएंगे, ठीक है। हम तब तक प्याज को गलाएंगे। अब इसके बाद आपको थोड़ा सा और ध्यान देना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोसेस, आपको मसाला बनाना है। आपने यहाँ पे धनिया ले लिया, ठीक है, धनिया आपने यहाँ पे ले लिया, और धनिया के बाद आप यहाँ पे ले लेंगे हल्दी, आधी से कम चम्मच की हल्दी ले लीजिएगा। फिर उसके बाद आपको ले लेना है यहाँ पे लाल मिर्च, लाल मिर्च आपने ले लिया। फिर आपको ले लेना है जीरा, जीरा पाउडर आपको यहाँ पे ले लेना है, ठीक है। आपने इन सभी मसालों को क्या करना है, उसके बाद थोड़ा सा आप यहाँ पे लाल कश्मीरी मिर्च डाल सकते हैं, इससे कलर बड़ा प्यारा आ जाता है, ठीक है। तो लाल कश्मीरी मिर्च यहाँ पे हम डाल देंगे। अब सबको एक छोटे से कटोरे में पानी लेके सबको यहाँ पे डाल के एक अलग से मसाले का पेस्ट बना लेना है। जो भी आपने मसाला लिया उसको पानी में यहाँ पे लेके आप क्या करेंगे, मिक्स करेंगे। ऐसे मिक्स करने पे आपका एक क्या अलग सा मसाला बन जाएगा, ठीक है। घर में महिलाएँ सील पे पीसती हैं, तो हमारे पास तो सील नहीं था, तो हमने क्या किया, इसमें मिला लिया। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा प्याज देखिए, प्याज भी यहाँ पे नोटिस करेंगे कि हल्का ब्राउन तक आपको प्याज को भूनना है, पूरा गलाना नहीं है। हल्के ब्राउन तक भुनने के बाद आप क्या करेंगे, मसाले को इसमें डाल देंगे। मसाले को डालने के बाद इसको आपको पकाना है। बहुत ही अच्छा टेस्टी सा मज़ेदार और टॉस स्वादिष्ट सा खाना बनने वाला है आपका। अब आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन सा कलर बन के आ रहा है, ठीक है। तो आप मसाले को इसमें डाल के पकाएंगे, धीमी आंच पे पकाएंगे थोड़ी देर के लिए, दो से तीन से पाँच मिनट तक पका सकते हैं। और आप अदरक और लहसुन का एक चम्मच का पेस्ट डाल दीजिएगा, इससे तो टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा, स्मेल इसकी अच्छी खुशबू आने लगी। आप देख सकते हैं हमारा ऑलमोस्ट यहाँ पे फ्राई हो चुका है, ऑयल बाहर निकलने लगेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमारा क्या हो चुका है, मसाला पूरा फ्राई हो चुका है। मेन इंग्रेडिएंट इसमें क्या है दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट इसमें क्या चीज़ होती है वो मैं आपको बताऊंगा। देखिए सबसे मेन, अब यहाँ तक फ्राई होने के बाद, चूँकि अब इसके बाद नीचे पकड़ने लगेगा, ठीक है। तो अब पकड़ने लगेगा तो उस समय क्या करिए, अभी मैंने मिर्चा और टमाटर नहीं डाला था, तो मिर्चे और टमाटर को हम क्या करेंगे दोस्तों, मिर्चे और टमाटर को एक मिक्सर में डाल के और इसको थोड़ा सा क्या करेंगे, पीस लेंगे। तो मैं यहाँ पे मिर्चें डाल देता हूँ और मिक्सर में टमाटर डाल देता हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद इसको ऐसे पैक करके, ओहो स्मार्ट सा बंदा, ओहो चलो ठीक है, इसको क्या कर लेता हूँ, इसको पेस्ट बना लेता हूँ। देख रहे हो इतना स्मार्ट सा बंदा खाना बना रहा है, ठीक है। लाइक कर देना चाहे कैसा भी बने। फिर हमने इसको पेस्ट बना लिया, अच्छा सा पेस्ट बन गया हमारे पास। अब जो पेस्ट बना है ना हमारा, उसी को हम मसाले में डाल देंगे। अब दोनों एक साथ पकेगा, आपका खाना तैयार हो जाएगा, बहुत ही मज़ेदार टेस्टी सा खाना बनेगा। तो आप क्या करेंगे, इसी पेस्ट को आप इस मसाले में डाल के दो से तीन मिनट, मैक्सिमम पाँच मिनट तक भी पका सकते हैं। अगर आप लो फ्लेम पे पका रहे हैं तो जितना पका लेंगे उतना ही बेहतरीन सब बनेगा आपको। अभी तक मैंने इसमें नमक नहीं डाला था, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, नमक आप पहले भी डाल सकते हैं और अभी तक बना रहे हैं तो बाद में भी आप नमक डाल सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, हम यहाँ पे अपने देखो कितना अच्छा कलर बन के आ रहा है ना, मसाला भी अच्छा पक गया है, प्याज भी अच्छा गल गया है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, नमक डाल देते हैं। नमक डालने के बाद देखो नीचे से ऐसे आ रहा है, पका हुआ लग रहा है कि मसाला हाँ हमारा पक रहा है। तो नमक डालने के बाद इसको थोड़ा सा मिला देंगे। मिलाने के बाद थोड़ी देर के लिए इसको क्या करेंगे, और धीमे आंच पे, यहाँ पे दोस्तों फ्लेम तेज़ मत करिएगा, यहाँ पे जलाइएगा मत, ओके। तो यहाँ पे धीमे आंच पे हम इसको पकाएंगे थोड़ी देर ढकने के बाद, और ढकने के बाद इसको हम थोड़ी देर पका देते हैं। चलिए इसको थोड़ी देर ढक के हम थोड़ी देर क्या करते हैं, पका देते हैं इसको।
अब देखेंगे हमारा यहाँ पे मसाला रेडी हो चुका है, नीचे से ऐसे तेल अलग अलग सा हो रहा है और ये देखिए नीचे से ऐसे बबल्स टाइप के निकल रहे हैं, मतलब हमारा मसाला पक गया है। अब हमने जो फ्राई करके रखा था हमारा परवल, परवल हम डाल के मिक्स कर लेते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए परवल तो हमने ऑलरेडी फ्राई कर रखा है, मसाला भी हमारा पक चुका है, ठीक है। उसके बाद हम आलू डाल देते हैं और आलू डालने के बाद भी हम इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपकी सब्जी कंप्लीट होने वाली है, लेकिन दो और स्पेशल चीज़ जिसको मैं एडिशनल है, अगर आप डाल देंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा और भी ज़्यादा इसकी खुशबू बढ़ जाएगी और ज़्यादा टेस्टी होने लगेगा। तो हम इसको क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम दोस्तों अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। चलिए अच्छे से मिक्स करने के बाद आप ऊपर से हल्का सा गरम मसाला डाल सकते हैं, एडिशनल है, मतलब मैं हल, मेरे पास था नहीं, बहुत थोड़ा सा था, इसलिए मैंने हल्का सा गरम मसाला डाल दिया, ठीक है। गरम मसाला डाल के भी आप थोड़ी सी मिक्स कर लीजिए। वैसे आपने ऑलरेडी काफ़ी मसाले डाल रखे हैं तो ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हल्का सा पानी डाल दीजिए। पानी अपना ऐसे रखिए, देखिए बहुत सालन नहीं बनाना हमें, बस पानी इतना डालिए कि क्योंकि बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। इसके बाद से हमारी सब्जी भी ऑलरेडी फ्राई हो चुकी है, मसाला भी पक चुका है, तो बहुत ज़्यादा कुछ नहीं डालना है इसमें, ठीक है। हम हल्का सा पानी डालेंगे और पानी तब तक करेंगे जब तक कि इसके अंदर ना बॉयल, पानी के अंदर बॉयल ना आ जाए, ठीक है। अब उसके बाद इसको हम क्या करेंगे, थोड़ी देर इसको ढक के पकाएंगे। चलिए पानी थोड़ा सा और मुझे कम लग रहा था तो हम इसको क्या कर लेते हैं, थोड़ी देर और पानी मिक्स करके अच्छे से मिक्स करके इसको क्या करते हैं, थोड़ी देर और इसको पकाते हैं। स्टूडेंट लाइफ में ऐसा खाना मिल जाए तो वाह क्या मज़े है ना, देख रहे हो कितना मन से बना रहा हूँ मैं। चलिए अब देखो कुछ हद तक हमारा खाना पक चुका है, ठीक है। थोड़ा देर यहाँ देखेंगे ये कसूरी मेथी, ठीक है, और साथ में धनिया, इसको थोड़ा सा डाल देंगे। कसूरी मेथी को आराम से ऐसे थोड़ा सा क्रश करके, ठीक है, ऐसे क्रश करके मैं साइड में रोटी भी बना रहा हूँ, तो इसे थोड़ा सा क्रश करके आप बना सकते हैं, इसे डाल सकते हैं। और चाहे तो आप इसको मिक्स कर लीजिए, चाहे तो मिक्स ना भी करें, कोई बात नहीं। हम यहाँ पे हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। और ठीक है, कसूरी मेथी को मिक्स कर, इससे स्मेल बहुत गजब की आती है, ठीक है, बहुत ही गजब की आती है। और जैसे जैसे ये पकेगा ना बहुत अच्छा कलर आएगा। और हम लास्ट में क्या करेंगे, धनिया की पत्ती डाल देंगे। और धनिया की पत्ती डालने के बाद, धनिया की पत्ती डालने के बाद आप चलाइएगा मत, मैं कोशिश करता हूँ कि इसको धनिया की पत्ती डालने के बाद इसको चलाऊँ ना, ठीक है। फिर उसके बाद ओहो मेरी रोटी भी बन रही है, चलिए उसके बाद इसको ढक देंगे और बिल्कुल स्लो आंच पे थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। फिर उसके बाद क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इस तरीके से हमारा सब्जी बन के रेडी हो गया। ओ my God, colour देख रहे हैं आप, क्या गजब की सब्जी बनी है, बहुत ही टेस्टी। मैंने खुद खाया और अपने दोस्तों को खिलाया, मतलब बहुत ही लाजवाब सब्जी, मज़ेदार सब्जी बनी थी। मैं कहता रहा हूँ कि स्टूडेंट लाइफ में ऐसी सब्जी बन जाए तो वाह, समझ लो हमारा यार मज़ा आ जाएगा। देखो क्या गजब की सब्जी बनी है। आप में से कितने लोग खाना चाहते हैं, एड्रेस बता दो, मैं पार्सल कर देता हूँ, या जब भी मैं दावत दूंगा आपको बुला के यही सब्जी बना के खिलाऊंगा। देखो ये स्पेशल वीडियो मैं बना रहा था अपने घर वालों को, देखिए देखिए क्या गजब की सब्जी बनाता हूँ मैं। आप लोग को लगता है कि मैं, मुझे आता नहीं खाना बनाना, देखो कैसी बेहतरीन सी सब्जी बना रखी है मैंने, वाह मज़ा आ जाएगा। अगली बार मैं जब घर आऊँगा तो अपने घर वालों को बना के खिलाऊंगा, या फिर वो जब खासतौर पे मेरी दीदी बाजी लोग जब आएंगी लखनऊ में तो उनको मैं ऐसे बना के खिलाऊंगा। वाह क्या डिलीशियस टेस्टी सा खाना बना है। तो चलिए इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आप भी ये सब्जी मस्त ट्राई करिए घर पे और हमें बताइए कैसी लगी आपको सब्जी। बाकी अगर कुछ है तो मतलब मेरा मन कर रहा था ऐसे बनाने का तो मैंने बना दिया आपके लिए सब्जी। चलो बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।